Welcome to Maxwell Study Hub students. तो आज at the end of this topic chapter 3 का life process in living organism का ये लास्ट टॉपिक है और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है और इसमें बहुत कुछ आप नई चीज़ें भी सीखोगे और सॉल्यूशंस है। एक्चुअली सॉल्यूशंस के ऊपर बात होती है, क्योंकि अभी तक आपने जो सीखा, फॉर एग्जांपल रिप्रोडक्शन देखा, I am talking more specifically with respect to sexual reproduction in humans. तो वहाँ पर हमने सीखा male reproductive system, female reproductive system देखा, फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमने समझा, उसके बाद हमने 9 मंथ में क्या क्या चेंजेस आएंगे और फर्टिलाइजेशन कहाँ होगा, ओविडक्ट से मूवमेंट होना, यूट्रस पे पहुँचना, ये सब कुछ एक सिचुएशन है जहाँ पर सब कुछ सही जा रहा है, आइडियल है कि मतलब ऐसा हो रहा है। But don't you think all people are not, इतने सब लकी नहीं होते, कुछ कहीं पे कुछ एबनॉर्मेलिटीज़ भी होती हैं। ऐसी बहुत सारी एबनॉर्मेलिटीज़ हैं कपल्स में एंड जिसके कारण they are not able to have a child. अब मॉडर्न साइंस ने उनकी हेल्प कैसे की वो आज हम सीखेंगे। इसमें से कई चीज़ें आपको पता है through social media, through many sources, you know, on many platforms these things are now you are also able to access also. तो ये सब चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है, पर उनके साइंटिफिक रीज़न क्या है तो आज हम वो सीखेंगे, modern technology, and at the end of this presentation reproductive health के बारे में बात करेंगे जो थोड़ा सा इग्नोर किया जाता है। Now reproduction in modern technology. अब ये मुझे बताइए कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी रिप्रोडक्शन में आई क्यों, उसका क्या रोल है, उसको कैसे अप्लाई किया गया, वो सीखने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ पे आए। तो यस, अब प्रॉब्लम्स कहाँ से आएंगी? कपल्स है, दो ही लोग तो उसमें इन्वॉल्व थे, मेल एंड फीमेल, तो इन दोनों में से कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम होगी जो आगे चलकर एक big, that's why they are not able to have a child. So let's understand कि फीमेल और मेल में क्या प्रॉब्लम है। Irregularity in menstrual cycle. Menstrual cycle में अगर इनरेगुलरिटी है तो एक्चुअली इससे इनडायरेक्ट इंडिकेशन आपको एक इनडायरेक्ट इंडिकेशन दे रहा है कि यस, ओवा रिलीज होने में प्रॉब्लम हो रही है, मतलब फीमेल oocyte के रिलीज होने में प्रॉब्लम हो रही है। It can be due to many reasons, many many hormonal में प्रॉब्लम हुई, GnRH का अगर सिग्नल, LH FSH का सिग्नल, प्रोजेस्टेरॉन का सिग्नल, कुछ भी। This is तो which I have said only on hormonal things, maybe कुछ और भी रीजन हो सकते हैं, but ultimately it results in a irregularity in menstrual cycle. मतलब फीमेल गैमेट्स जब रिलीज नहीं हो रहे हैं तो वो लड़की she is not able to conceive.
Coming to the second, difficulties in oocyte production, मतलब ओवरी में कुछ अगर प्रॉब्लम हुई। Now obstacles in the oviduct, अगर ओविडक्ट में बच्चों प्रॉब्लम हुई तो स्पर्म आके वहाँ पे फर्टिलाइज नहीं कर पाएगा, फिर से प्रेगनेंसी में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। And then difficulties in implantation in uterus, मतलब ये तीनों नहीं होंगे पर यूट्रस में अगर एंडोमेट्रियम में कुछ प्रॉब्लम रही तो वो यूट्रस में इम्प्लांट नहीं कर सकते। Now when we talk about males, males में क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है? Absence of sperm in the semen, मतलब एक प्रॉपर अमाउंट में अगर प्रेजेंट नहीं रहे, 100 मिलियंस पे हमने बात की थी, अगर उतने उस क्वांटिटी में नहीं प्रेजेंट रहे तो don't you think वो जो रेस लगी हुई थी to get into the ova and उसको फर्टिलाइज करने की, वो हार जाएंगे। तो स्पर्म्स का इम्प्रॉपर अमाउंट में होना भी एक बहुत बड़ी एबनॉर्मेलिटी है। Now slow movement of sperms, basically yes, अगर एनर्जी नहीं रही इसमें so they are not able to fertilize the ova. And at the end anomalies in the sperm, अगर स्पर्म में कुछ प्रॉब्लम हुई तो यस आगे की जनरेशन डिफेक्टिव होगी या तो उसको कुछ प्रॉब्लम होगी। So this is why I have focused on these points, because इसी को बेस मानकर आगे चलकर जब ऐसा कोई कपल आएगा उनसे क्या पहले पूछा जाएगा, उनसे पूछा जाएगा, उनके मेडिकल चेकअप होंगे ताकि पता चले कि प्रॉब्लम क्या है। फॉर एग्जाम्पल लड़की को, इस वुमन को प्रॉब्लम है यूट्रस का and you are the giving the treatment for menstrual cycle, वो नहीं चलेगा। तो मेडिकल चेकअप होगा, उससे पता चलेगा कि what is the problem with this couple and then the doctor will suggest कि आपके लिए कौन सा ट्रीटमेंट अच्छा होगा जिससे आपको सोल्यूशन हो आपकी प्रॉब्लम का। And yes, the modern technology are IVF, surrogacy and sperm bank. ये तीनों के अपने अपने रोल हैं एंड डिपेंड करता है कि प्रॉब्लम क्या है उस कपल को। तो let's start with IVF, in vitro fertilization. In vitro fertilization में क्या होगा, जो स्पर्म है और ओवा है उसका फर्टिलाइजेशन एक ट्यूब में होगा, ऐसा एक लेमैन लैंग्वेज में बोलते हैं, बट साइंटिफिकली यही है कि in this technique fertilization is brought about in the test tube and the embryo is form. फिर उसके बाद क्या होगा, जाइगोट होगा, मतलब फ्यूजन हुआ स्पर्म और फीमेल गैमेट का, ओवा का, टेस्ट ट्यूब में कराया। अब ये जाइगोट था, एक प्रॉपर स्टेज पे पहुंचने के बाद वो क्या हो जाएगा, यूट्रस में इम्प्लांट कर दिया जाएगा of the same woman at appropriate time. IVF technique is used for having the child of those childless couple who have the problem of less sperm count. जिनमें स्पर्म काउंट कम रहेगा उनके लिए यही टेक्निक बेस्ट है। And obstacles in the oviduct, because oviduct में अगर प्रॉब्लम थी तभी तो फर्टिलाइजेशन उधर हो नहीं पा रहा था। तो मैंने क्या किया, IVF की टेक्निक यूज़ की, स्पर्म और ओवा को बाहर ही फर्टिलाइज करवा दिया, जाइगोट किया और एक प्रॉपर अप्रोप्रिएट टाइम पे मैंने उस कपल की जो कपल में जो वुमन है उसके यूट्रस में उसको इम्प्लांट कर दिया, तो ओविडक्ट की भी प्रॉब्लम सॉर्ट हो गई और स्पर्म अगर काउंट कम था तो वो भी। तो that's why people who have the problem like this, like less sperm count and obstacles in oviduct, they go for in vitro fertilization. Now what about अगर यूट्रस में प्रॉब्लम हुई, सब कुछ सही, मतलब स्पर्म भी है बराबर और फीमेल, बट अगर यूट्रस में प्रॉब्लम हुई तो yes, the second solution is surrogacy. Some women have the problem in implantation of embryo in the uterus. Such women can take the help of the modern medical technique called surrogacy. In this technique, oocyte is collected. Oocyte को collect किया जाएगा from the ovary of woman having the problem, जिसके implantation, uterus के implantation में problem है, उसके oocyte को collect किया जाएगा. It will be get fused with the sperm of her husband, उसके husband के साथ उसको fusion किया जाएगा. थोड़ा IVF थोड़ा समझ लगेगा, ऐसा IVF जैसा लग रहा है आपको, बट यहाँ पे उसका oocyte collect करके स्पर्म के साथ उसको यूनाइट कराया गया and yes, that embryo will be implanted into another woman जिसको यूट्रस की प्रॉब्लम नहीं है, and that woman is now known as, she is a surrogate mother. So let's read out the slide. The oocyte is fertilized in test tube with the help of sperm collected from her husband. The embryo formed from the such fertilization is implanted in the uterus of some other woman having the normal uterus. Such a woman in whose uterus the embryo is implanted she is called as surrogate mother. मतलब uterus में problem हुई, she has to go for surrogacy. Now the third, that is sperm bank. Sperm bank मतलब anomalies in sperm हुआ, sperm count कम हुआ, तो हम कहाँ जाएंगे? कौन सा थर्ड ट्रीटमेंट है? Sperm. There are various problems in sperm production as mentioned above, मतलब उसके sperm count का कम होना या तो उसमें कुछ डिफेक्ट होना. So as to have the children in case of such couples, new concept of sperm bank is introduced. This is somewhere very similar, I can say this is very similar with, I can say like a blood bank. Blood bank आपको समझता है तो sperm bank भी समझेगा. Now पर थोड़ा सा डिफरेंस है. ब्लड बैंक में एटलीस्ट आपको पता होता है कि आपको ब्लड किसने दिया, but in case of sperm bank you don't know किसका स्पर्म है. Semen ejaculated by the desired man is collected after their through physical and medical checkup, और उनका स्पर्म को कलेक्ट कर लिया जाएगा, स्पर्म बैंक में रखा जाएगा. फिर as per the wish of the needful couple, oocyte of woman, मतलब they are going to select the sperm, और उसके पास जो कपल रहेगा उस कपल में जो वुमन है उसके oocyte को कलेक्ट किया जाएगा, अगेन फ्यूजन होगा and it will be implanted into the uterus.
Resultant embryo is implanted into uterus of the same woman and yes, जैसा मैंने पहले बोला, name of the semen donor will be highly confidential. आप नहीं बता सकते कि सीमेन डोनर कौन था, इथिकल इशू है तो नहीं कर सकते। Now let's meet these cute kids. So these are the twins. इनको ये बहुत ही खुश हैं आपको इंट्रोड्यूस कराने के लिए खुद से। ये हैं, ये दोनों कौन हैं? ये दोनों ट्विंस हैं। ये दोनों ऐसे क्यों हैं? अभी तो आपने एक स्पर्म का एक उस साइड से फर्टिलाइजेशन समझा था और एक बच्चे की ग्रोथ देखी थी, but these both are तो very special, that's why they are smiling. So let's understand, let's get introduce with them. ये कौन है और ये कैसे हैं। Two embryos develop simultaneously in the same uterus and they are also delivered simultaneously. So these offsprings are known as twins. Many couples have twins. There are two types of twins, dizygotic and monozygotic. Let's understand what is monozygotic. Monozygotic में क्या होता है ना बच्चों, जाइगोट फॉर्मेशन मैंने बताया था, फिर यूट्रस की तरफ मूवमेंट हो रही थी, ये डेज बढ़ रहे थे, 2, 4, 8, फिर ब्लास्टोसाइट, फिर यूट्रस में आके इम्प्लांट होना। पर आठवें दिन जो जाइगोट फॉर्मेशन का जो आठवां दिन है उसमें क्या हो जाता है, जब सेल्स को डिवीजन हो रहा था तो ये जो सेल्स हैं वो दो सेपरेट डिवाइड हो जाते हैं and they develop as a separate individual, दो अलग एम्ब्रियो में बनते हैं। Monozygotic twins, they are going to share the same placenta because उनको एक ही स्पर्म ने ओवा से फर्टिलाइज करके एक ही जाइगोट दिया था। ये जाइगोट में चेंजेस क्यों है, मोनोजाइगोटिक क्यों कहलाए गए ये? Because एक ही थे पर आठवें दिन ये दोनों कुछ सेल इनके अलग अलग हो गए and they started their life. Yes, तो monozygotic twins are form from the single embryo. During the early period of embryonic development, within the 8 days of zygote formation, cells of that embryo is divided into two halves. दो में, टू ग्रुप्स में कर देते हैं। Two groups develop into two separate embryo and thus monozygotic twins are formed. They are genetically similar to each other. Why? Because एक ही स्पर्म था ना जिसने इसको ओवा को फर्टिलाइज किया, तो I can say जो भी क्रोमोसोम X या Y जो भी आया होगा <coughs> वही ओवा फर्टिलाइज हुआ, <coughs> सॉरी वही ओवा फर्टिलाइज हुआ।
अब वही जो फर्टिलाइज होके उसी का एम्ब्रियो जाइगोट बना, फिर एम्ब्रियो हुआ और वो सेल्स डिवाइड हो गए। तो यहाँ पे दोनों को एक ही टाइप का क्रोमोसोम मिला है, sex chromosome, so that's why they have the same, उनका जेंडर सेम रहेगा एंड जेनेटिकली सिमिलैरिटी भी रहेगी। Due to this such twins are exactly similar to in their appearance and gender is also same, both will be either boys or girls. Now in case of monozygotic twins एक और प्रॉब्लम होती है, because they are going to share the same placenta, तो कुछ ऑर्गन्स कॉमन ही रहेंगे। High possibility of formation of conjoint. Conjoint मतलब कुछ organs they will be common in such twins, क्योंकि प्लेसेंटा एक था, ग्रोथ साथ में हुई है, तो कुछ उसमें रहता है एंड आगे चलकर उसको भी सर्जरी या फिर depending upon case to case उसको अलग किया जा सकता है। It all depends कि what are the circumstances at that time. Coming to the dizygotic twins, two oocyte, थोड़ा सा ट्विस्ट है। अभी एक oocyte था, कभी कभार अलग केसेस में एक एक्सेप्शन भी हो सकते हैं कि दो oocyte release हुए, तो यस स्पर्म्स का काउंट तो बहुत ज़्यादा था, तो दोनों oocyte को डिफरेंट स्पर्म ने फर्टिलाइज किया। ये बच्चे आगे चल के अलग इंडिविजुअल में भी डेवलप होंगे and they will have their own different placenta. They can not be, या तो सिमिलर हो सकते हैं या तो नहीं भी हो सकते। But in case of monozygotic जो दोनों के जेंडर भी सेम थे, अपीयरेंस भी सेम थी, but in case of dizygotic नहीं होगा, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। Two oocytes are released from the ovary of the woman and both the oocytes are fertilized by two separate sperms and thus zygotes are formed. Now two embryos are formed from those two zygotes and both of those embryos are separately implanted into the uterus and thus dizygotic twins are delivered after the complete development. Such twins are genetically different क्योंकि अलग अलग sperms हैं तो अलग अलग उनको पूरे क्रोमोसोम का सेट मिला होगा and yes maybe same of different by gender. It all depends कि उस टाइम पे उसको कैसे मिले हैं। Now this picture is going to give you the clear cut explanation and the difference between the monozygotic and dizygotic. एक एग एक स्पर्म डिवाइड, ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में पहुंचे, आठवें दिन सेल्स ने दो ग्रुप बनाया, but they are going to share the placenta. In case of dizygotic, that is called fraternal also, दो एग, दो डिफरेंट स्पर्म, दो प्लेसेंटा, दो different child, separate placentas.
Now this is the difference again, formed by the single embryo, formed by the two embryo, मतलब दो ova इसमें involved हैं। Early period of embryonic development, no specific time. Chances of conjoined twins because placenta भी share हो रहा है और एक ही सेल ग्रुप में डिवाइड हुए हैं ना वो। In this case no such, genetically identical, genetically different. Now अगर अब सब कुछ हमने कंप्लीट किया, asexual reproduction, sexual reproduction, plants देखे, ह्यूमंस देखे, अमीबा, पैरामोशियम, स्पायरोगायरा, वेजिटेटिव सब चेक कर लिया। Now let's understand and conclude this chapter with this particular slide. Asexual और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच का फर्क, and yes exam point of view बहुत important. Asexual reproduction occurs in somatic cell, sexual reproduction germ cells involve करते हैं। This is the uniparental, this is male and female. Somatic जैसे ही बोला तो कुछ याद आया होगा माइटोसिस। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला तो meiosis plus mitosis both, meiosis for gamete formation and for development mitosis. Genetically identical, माता पिता में कोई, सॉरी पेरेंट और डॉटर में कोई फर्क नहीं। Genetically different, yes there is a diversity because of the sexual reproduction. There are different method for asexual reproduction, binary fission, fragmentation, budding, vegetative propagation, generation, regeneration, multiple fission, ये सब बहुत सारे टाइप्स है। इसमें डिफरेंट मेथड नहीं है, बट येस दो स्पेसिफिक स्टेज हैं, gamete formation and fertilization and at the end development and birth. So this is about the major difference between asexual and sexual reproduction. अगर पूरा चैप्टर आपने शांति से अच्छे से समझा है तो ये अगर एग्जाम में आया तो लिखना बहुत आसान है। Now at the end, what last topic of your chapter, that is reproduction, reproductive health. हम सब हेल्थ के बारे में बात करते हैं, but people are not, they feel shy I think some kind of, कि वो रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में बात नहीं करते, but it is at the same time it is very important. So let's understand what is reproductive health. A person's state of being physical, mental and social strongness is called an health. In our country, there seems to be a lack of awareness regarding the reproductive health. Why? Because due to some social customs, due to shyness, and Illiteracy, traditions है हमारे कि हम नहीं बात करते उस टॉपिक के बारे में। Especially there seems to be indifference between when we talk about the male woman की एक रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में बात करने में लोग अभी भी झिझक है। No, but yes, modern systems are coming and people are getting and adopt, एक एडाप्टेशन आ रहा है कि लोग नहीं अभी नई चीज़ों को समझ रहे, सीख रहे हैं, बट अभी भी कई अपनी कंट्री में कहीं ना कहीं इस टॉपिक के बारे में बात करने में लोगों में अभी भी झिझक है। Now, occurrence of menstrual cycle is related with the reproductive and the overall all health of the woman. Yes, definitely it is the basic or I can say most important aspect of a female reproductive health. Nowadays, women are working with at par with men. Due to this, they have to stay out for a long day or bleeding occurs during the menstrual cycle, so therefore उनको भी एक personal hygiene और एक proper health care की ज़रूरत है। Due to this, private organs needs to be maintained and clean time to time, otherwise ये कोई भी problem, कोई infection cause कर सकते हैं। In addition to male, female को भी है और males का भी है। लड़कियों में UTI की प्रॉब्लम, मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट की इन्फेक्शन होती है if they are using toilet which is not clean and also that's why एक हाइजीन की बहुत ज़रूरत है। Coming to males, some problems regarding reproductive health may arise in men too. It is essential to maintain the cleanness. Among the various sexual disease, syphilis and gonorrhea occurs on the large scale. Both are pathogen, इसका कौन है? Bacteria. So therefore it needs to be keep in mind कि लोग रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में भी बात करें और yes, if somebody suffering तो it doesn't mean कि we have to crack the joke on them, we have to understand कि उनके and yeah they need treatment. Occurrence of the patches on various parts of the body includes genitals, rash, fever, inflammation होना इसके symptoms हैं। Are the symptoms of syphilis, and whereas painful and burning sensation during the urination is the urinary tract or throat and eyes में, these are the symptoms of gonorrhea. So इस सब चीज़ों को हमें ध्यान में रखना है कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ, अगर हेल्थ के साथ साथ रिप्रोडक्टिव हेल्थ को भी समझना है। कुछ सिम्टम्स अगर दिखते हैं तो don't feel shy, you go to doctor and there are doctor specific, मतलब स्पेशल जो है उनके पास जाइए, स्पेशलिस्ट जो है उनके पास जाओ, don't feel shy. And कस्टम्स को इतना नहीं, पहले खुद को बचाओ, रिप्रोडक्टिव हेल्थ आपकी अच्छी रखो, क्योंकि आगे चलकर आगे की जनरेशन आप पे ही है। कंटिन्यूटी ऑफ स्पीशीज़ के लिए आपका भी हेल्थ में होना बहुत इंपॉर्टेंट है। So this is about the reproductive health. Now this is the end of the my presentation and end of this particular chapter also. I have included these 4 pictures. One is from asexual reproduction, other 3 are from sexual reproduction. Diversity है sexual reproduction के कारण, asexual method भी involved है, important है जो lower level of organisms हैं। So this is all about the reproduction, एक life process जो बहुत important है continuity of species के लिए, एक species की एक पूरी generation, एक population को maintain करने के लिए। So please read this chapter very well, exam point of view बहुत important है। Thank you. Sentence, मैंने thank you बोला है।